नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे कोई वीडियो के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त Sandeep Swami और आप देख रहे हैं helping hand help for betterment. आज की वीडियो आपको बताने वाला हूं कि GSTR 3B आपको किस तरह से फाइल करना रहता है। एक्चुअली GST return करने के लिए आपको GSTR 1 और GSTR 3B है, दोनों ही आपको यहाँ पे फाइल करने रहते हैं। तो आज की वीडियो आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ GSTR 3B का, जहाँ से आप अपना जो फाइल रिटर्न है खुद से ही ऑनलाइन कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को LIKE और चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों G S T R three B file करने के लिए आपको GST के ऑफिशियल पेज पर आ जाना है। इसका जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर डायरेक्टली आप G S T dot G O V dot in पर आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद में आपको लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपका जो यूज़र नेम और आपका जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे डाल के लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि GSTR 1 हमने पहले से ही फाइल कर दिया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब अपन बात करते हैं GSTR 3B। तो आपको यहाँ पे हर महीने की 20 तारीख को GSTR 3B आपको यहाँ पे फाइल करना रहता है, परंतु इससे पहले आपको यहाँ पे GSTR 1 file करना कंपलसरी है। तो आपको ये वीडियो पहले देख लेनी है। वीडियो देख के आप अपना GSTR 1 है वो फाइल कर सकते हैं। GSTR 1 आपको हर महीने की 10 तारीख को यहाँ पर फाइल करना रहता है। तो सिंपली आपको यहाँ पे GSTR 3B file करने के लिए नीचे कंटिन्यू टू डैशबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे फाइल रिटर्न के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जिस भी महीने का आपको यहाँ पे फाइल करना है इसका मंथ को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होता है, जहाँ से आप GSTR 3B उसको फाइल कर सकते हैं ऑनलाइन प्रिपेयर करके या फिर ऑफलाइन प्रिपेयर करके। मैं यहाँ पे ऑनलाइन प्रिपेयर करना चाहता हूँ तो ऑनलाइन प्रिपेयर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है, जहाँ पे आपको दो ऑप्शन आते हैं कि अगर आप अपना जो Nil रिटर्न भरना चाहते हैं तो आपको सिंपली येस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मतलब आपके प्रीवियस महीने के अंदर किसी प्रकार की सेल नहीं हुई है तो आप यहाँ पे येस को सिलेक्ट करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पे एक OTP आता है जिसको आपको यहाँ पे एंटर करके सबमिट करना है, तो आपका यहाँ पे Nil रिटर्न है वो फाइल हो जाता है। अगर आपकी यहाँ पे सेल होती है, आप GSTR 3B को फाइल करना चाहते हैं तो इस कंडीशन के अंदर आपको यहाँ पे नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है और नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पर आप देख सकते हैं GSTR 1 है आपका फाइल हो चुका है। इस पॉपअप को आपको यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है, जहाँ से आपको GSTR 3B है उसको फाइल करना रहता है। यहाँ पर आपको कोई भी डिटेल है उसको अपलोड करने की जरूरत नहीं है। प्रीवियस आपने GSTR 1 के अंदर आप इसको अपलोड किया है, उस ही आपकी सारी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। एक ही स्टेट के अंदर अगर आपने जितना भी बिजनेस किया है उसकी टैक्स, जितनी भी टैक्स लाइबिलिटी बनती है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आपके यहाँ पे प्रीवियस मंथ के अंदर जितना भी आपका इनवॉइस था उसकी डिटेल आपकी यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाती है GST 1 के अकॉर्डिंग। इसके अलावा अगर आपने यहाँ पे एक स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर अगर आपने बिजनेस किया है तो उसकी डिटेल आप यहाँ पे इंटर स्टेट सप्लाईज के ऑप्शन पे आके यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं।
सिंपली आपको क्या करना है, जिस भी ऑप्शन को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में आपके सामने उसकी जो डिटेल है आपके सामने ओपन हो जाती है। सिंपली आपको इसको चेक करना रहेगा। चेक करने के लिए जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपकी जितनी भी टैक्स लायबिलिटी बनती है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स के अकॉर्डिंग। इसके अलावा आपने यहाँ पे जीरो रेटेड जितना भी आपका यहाँ पे इनवॉइस अगर आता है तो उसकी डिटेल भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। सिंपली आपको इसको चेक करना है। चेक करने के बाद में आपको नीचे जो कन्फर्म का बटन है उसको आपको यहाँ पर कन्फर्म कर देना है। इसके बाद में आपके सामने यहाँ पे एक एलिजिबल आईटीसी का एक ऑप्शन दिखाई देता है जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने अपने बिजनेस के लिए कोई भी इनवॉइस परचेज किया है, मान लीजिए आपने एक लाख रुपए का यहाँ पे कोई भी सामान को परचेज किया है जहाँ पर आपको अट्ठारह हज़ार रुपये की जो जीएसटी है अगर आपको यहाँ पे पे करनी पड़ रही है तो आपके ये जो अठारह हज़ार रुपये है ये आपकी जो टोटल रिटर्नेबल अमाउंट है, जितना भी आपका टैक्सेबल अमाउंट है उसके अंदर से ये जो अमाउंट है आपका माइनस हो जाता है। इसके अलावा आपका जितना भी एक्स्ट्रा बचता है माइनस होने के बाद में वही अमाउंट आपको सिर्फ जीएसटी के अंदर आपका यहाँ पे रिटर्न के अंदर आपको पे करना रहेगा। सिंपली इसको आप चेक करना चाहते हैं तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना रहेगा। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है जहाँ पे आपका जितना भी इनवॉइस है उसकी डिटेल आपकी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। हमारे अभी कोई ऐसी परचेज हमने नहीं किया है तो सिंपली इसको चेक करने के बाद कंफर्म के बटन पे क्लिक करना है। इस तरह से आप अपना जो G S T R three B है इसको चेक कर सकते हैं। इसके बाद में आपको यहाँ पे save G S T R three B के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप अपने G S T R three B को देखना चाहते हैं तो प्रीवियस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह से आपकी जो फाइल है आपके सामने ओपन हो जाती है। इसके बाद में आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपका जितना भी टैक्स बनता है उसको आपको यहाँ पर चेक कर लेना है। अगर आपने कोई भी इनवॉइस आईटीसी के तहत लिया है तो वो आपका यहाँ पे माइनस हो जाता है, अदरवाइज आपको यहाँ पे जितना भी है आपको टोटल यहाँ पर पे करना रहेगा। तो इसके लिए सिंपली आपको क्रिएट चालान के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे एक चालान है उसको क्रिएट करना है। आपके सामने आपकी डिटेल है कुछ इस तरह से आ जाती है। आपकी टोटल अमाउंट कितनी आपको टैक्सेबल पे करनी रहेगी, किस तरह से आपको यहाँ पे पे करनी है, तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, N E F T, R T H S, E payment. तो आपको यहाँ पे जिस भी पेमेंट मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे जनरेट चालान के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपका चालान यहाँ पे जनरेट हो जाता है। उसके बाद में आपको यहाँ पे नेट बैंकिंग या प्रेफर्ड बैंक के ऑप्शन पे सेलेक्ट करके आप जिस भी बैंक से पेमेंट करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एच डी एफ सी को सेलेक्ट करता हूँ, टर्म एंड कंडीशन को अप्लाई करूँगा, मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप रीडायरेक्ट हो जाते हैं नेट बैंकिंग के ऑप्शन पे। वहाँ पे आपको आपकी आईडी से लॉगिन करना रहेगा। लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ पे आपकी जो पेमेंट है उसको सक्सेसफुली कंप्लीट करना रहेगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है जहाँ पे आपको make payment post credit to ledger के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह का पॉपअप आता है जिसपे आपको येस कर देना है। उसके बाद में आपके सामने ऑफसेट सक्सेसफुल का ऑप्शन आता है जहाँ पे आपको ओके कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपकी जितनी भी टैक्सेबल अमाउंट थी आपकी सक्सेसफुली पेमेंट हो चुकी है। आपको यहाँ पे टोटल अमाउंट जीरो दिखाई दे रहा है। प्रोसीड टू फाइल के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। एक नया पेज ओपन होता है जहाँ पे ऑथोराइज सिग्नेचर के जगह आपका नाम आपको सिलेक्ट करना है। File G S T R with E V C के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आता है जो कि आपको यहाँ पे एंटर करना है। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे वेरीफाई करते हैं आपका जो G S T R three B है फाइलिंग सक्सेसफुली हो जाता है, उसका जो के आर एन नंबर है आपको यहाँ पे मिल जाता है। Download file G S T R three B के ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे तो आपका जो फाइल पे है उसको आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे जो आपका जो फाइल का स्टेटस है उसको आप यहाँ पर चेक करते हैं तो आपका यहाँ पे फाइल लिखा हुआ आ जाता है। इस तरह से आप आसानी से आपका G S T R three B है उसको आप फाइल कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक नया जीएसटी नंबर किस तरह से ले सकते हैं, जीएसटी नंबर मिलने के बाद में आपका अकाउंट किस तरह से सेटअप कर सकते हैं, जीएसटीआर 1 किस तरह से फाइल करना है, तीनों का लिंक मैंने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जहां से आप वो वीडियो देख के अपना काम खुद से कर सकते हैं।
तो दोस्तों G S T R three B से जुड़ी ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को LIKE कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में SHARE कीजिएगा। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को अब तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।